Haryana के नूंह में सोमवार को हुई हिंसा के बाद से तनाव का माहौल है, लेकिन नूंह से महज 18 किलोमीटर दूर भादस गांव में hindu muslim एकता की मिसाल कायम हुई है। बवाल के दौरान गांव में रहने वाले मुस्लिम समाज के लोगों ने 30 बच्चों की जान बचाई। वो सभी gurukul में पढ़ाई करते हैं। यहाँ कुछ शिक्षक भी थे जिन्हें गांव के मुस्लिम समाज के लोगों ने बचाया। उपद्रवियों ने gurukul पर हमला करने की कोशिश की थी। भादस गांव के सरपंच शौकत ने बच्चों और शिक्षकों की जान बचाने में बड़ी भूमिका निभाई। शौकत ने जैसे ही देखा कि भीड़ gurukul पर हमला करने आ रही है, उन्होंने गांव के और भी लोगों को बुला लिया। सभी ने मिलकर उपद्रवियों को वहां से खदेड़ दिया। नूंह की घटना के बाद भादस गांव में माहौल तनावपूर्ण बना हुआ है। मुस्लिम समाज का कहना है कि नूंह में दो पक्षों के बीच हुए बवाल के बाद सोहना और अन्य जगहों पर एक विशेष समुदाय के लोगों द्वारा उनको निशाना बनाया जा रहा है। नूंह की घटना की लपटें भादस गांव तक भी जा पहुंची हैं, जिसके बाद यहां रहने वाले हिंदू परिवारों के मन में डर बैठ गया है। सभी भादस गांव में रहने वाले लोगों को अब डर सताने लगा है कि आने वाले दिनों में यहां और अधिक दिक्कत हो सकती है। जिला प्रशासन और पुलिस पर आरोप लगाते हुए लोगों ने कहा कि जिला पुलिस प्रशासन की तरफ से उन्हें कोई मदद नहीं मिली। अभी तक इस गांव में पुलिस के कोई अधिकारी और कर्मचारी उनकी सुरक्षा को लेकर बात तक करने नहीं आया। फिलहाल सभी इस गांव से पलायन करने की बात कर रहे हैं।
ये गाड़ी फूंकी, हमारे मुसलमान भाइयों की भी बहुत नुकसान हुआ, जो है कि हमारे मुसलमान भाइयों को भी बहुत ज़्यादा चोट लगी है, लेकिन हमारा भाईचारा जो है कि वो खतरे में जो है कि उन्होंने डाला है बाहर के लोगों ने आगे नहीं।
नूंह में हुए बवाल के बाद भादस गांव में भी एक गांव वाले ने अपनी जान उपद्रवियों की वजह से गंवा दी। भादस के रहने वाले शक्ति को पता नहीं था कि वो घर से बाहर तो जा रहा है, लेकिन अब वापस नहीं आ सकेगा। उपद्रवियों ने gurukul जाने वाले शक्ति को घेर लिया और उसके साथ जमकर मारपीट की। बाद में परिवार को उसकी मौत की खबर मिली। परिजनों ने बताया कि उनको पुलिस की तरफ से सूचना दी गई थी कि एक डेड बॉडी मिली है जिसकी शिनाख्त करने आ जाएं। परिवार के लोगों की शिनाख्त और पोस्टमार्टम के बाद डेड बॉडी परिवार के हवाले कर दी गई। इस खबर पर अपनी राय हमें जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें TV9 Bharatvarsh digital.